Akshay kumar एक ऐसे एक्टर हैं जिनकी हर साल छह से सात फिल्में रिलीज होती हैं। अक्षय की एक फिल्म रिलीज होती नहीं और दूसरी अनाउंस कर दी जाती है। इस साल में भी अक्षय की कई फिल्में थिएटर में रिलीज हुई। वो अलग बात है कि इनमें से एक आध को छोड़कर कोई भी नहीं चल पाई, पर Akshay kumar इससे निराश नहीं हुए और अब वो अपनी नई फिल्म के साथ तैयार हैं। Akshay kumar अब जल्द ही मराठी फिल्म वेडात मराठे वीर दौड़ले सात में नजर आएंगे। इसे महेश मांजरेकर डायरेक्ट करेंगे। इस फिल्म में Akshay kumar छत्रपति शिवाजी महाराज का किरदार निभाएंगे और ये उनकी पहली मराठी फिल्म होगी। दो नवंबर को महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और मनसे अध्यक्ष राज ठाकरे की मौजूदगी में महेश मांजरेकर ने इस मेगा फिल्म की अनाउंसमेंट की। इस फिल्म के लॉन्च पर एकनाथ शिंदे और राज ठाकरे के अलावा एक्टर Akshay kumar भी मौजूद थे। फिल्म के लॉन्च के साथ साथ Akshay kumar का छत्रपति शिवाजी महाराज के किरदार में फर्स्ट लुक भी लॉन्च किया गया। Akshay kumar के अलावा Bigg Boss Marathi fame Jay Dudhane, Utkarsh Shinde और विशाल भी इस फिल्म में नजर आएंगे। फिल्म में प्रताप राव गुजर का किरदार पॉपुलर मराठी एक्टर प्रवीण ताड़े निभाएंगे। फिल्म की कहानी सात मराठा वीरों की कहानी है। इनमें से एक मराठा छत्रपति शिवाजी महाराज होंगे जिनका किरदार अक्षय निभाएंगे। खबर है कि इस फिल्म को दीपावली 2023 में रिलीज किया जा सकता है। यह भी बताया जा रहा है कि इस फिल्म को मराठी के अलावा हिंदी भाषा में भी रिलीज किया जाएगा। अगर यह फिल्म अगले साल यानी 2023 में दिवाली पर रिलीज होती है तो बॉक्स ऑफिस पर इसकी सीधे टक्कर सलमान खान स्टारर टाइगर थ्री से होगी। फिल्म के लॉन्च पर Akshay kumar ने बताया कि उनसे राज ठाकरे ने जोर देकर कहा था कि वो छत्रपति शिवाजी महाराज का किरदार निभाए। इस फिल्म में महेश मांजरेकर के बेटे सत्य मांजरेकर भी नजर आएंगे। सत्य इसमें दत्ताजी पेज का किरदार निभाएंगे। Akshay kumar ने इससे पहले फिल्म पृथ्वीराज में ऐतिहासिक किरदार निभाया था, लेकिन फिल्म नहीं चली। अब देखना यह होगा कि छत्रपति शिवाजी महाराज बनकर अक्षय कितने सफल हो पाते हैं। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।